दोस्तों गीता में कहा गया है कि कर्म कीजे फल की अप्रिक्सा मत रखे और वो आपको नीरा सकी अभरी वक्ती करा सकता है ऐसा ये कल कुछ मेरे साथ हुआ जल्दी जल्दी ऑफिस का काम कहतब करके और मुझ भागते हुए मैं थेटर गया और जैसे ही मैंने टिकेट मांगा वो बंदी ने बड़े प्लार से मुस्कुरा कि मुझे का सर आप आखरी वेक्ती हो जो इस प्रिम का टिकेट मांग रहे हो मैंने पूछा सो हाउसफिल है क्या उसने बुला नई सर ये सो कैंसल हो चुका है कि कि पहले भी आप लिए नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका हमारे नए वीडियो में आज हमें रिव्यू करने वाला था डिजनी के आई होई नई फिल्म लेकिन उसका कोई शो अविलेबल नहीं था एक था जो कैंसल हो चुका था तो मैंने सोचा ये कैंसल हो चुका है तो नेक्ष्ट मूवी देख लेते हैं जो 1920 थी वो एक होरर मूवी थी और उसका शो लेक नैट का था तो मैंने सोचा घर ही चलते हैं तो घर आके मैंने सोचा अब क्या किया जाए तो मैंने सोचा चलो नहीं फिल्म ना सही कोई पहले देखी हुई अच्छी सी फिल्म तो आज हम रिव्यू कर रहे हैं ये 2008 में आई हुई अंगले से फिल्म हैंकॉक दोस्तो हैंकॉक एक सूपर हीरो मूवी है लेकिन स्पाइडर में बैट मैन और सूपर मैन जैसे सूपर हीरो से यह थोड़ी हटके हैं इस सूपर हीरो को उसके शैट के लोग प्यार नहीं करत हैं उसके वज़ा है अपने सूपर हीरो है वो अपनी व्यादा स्खोच चुका है उसको बस इतना ही याद है कि 80 साल पहले जब उसकी आचे खुली तो वह एक अस्पतार में बैट पे था और उसके जेब में एक फिल्म का टिकेट था उसके अलावा उसको कुछ याद नहीं अपने अकेले पंच से तंग आके वो सराव का सहारा लेता है और शरावी बन जाता है लोगों की नफरत उसको और परिशान करती है यह सब चल रहा होता है कि फिल्म में एंट्री होती है दूसरे हीरो की जो एक आम आदमी है और एक सोशल वर्तर है वो अपने सूपर हीरो को समझाता है और उसको सही रास्ते पे लेके आता है और उसको वक्त के में सही माईने में एक सूपर हीरो बनाता है जिससे लोग शेयर के लोग प्यार भी करते हैं और वो अपना हीरो बन जाता है सूपर हीरो यह सब सही चाल रहा होता है तब ही कहानी में एक ट्विश्ट आत अपने इस सूपर हीरो से लड़ने के लिए इस फिल्म में कोई सूपर विलन नहीं है सब सहर के गेंग्ष्टर्स है जो आम आदमी है लेकिन वो अपने सूपर हीरो की हालत खराब कर लेते और वो भी लॉजीकल है ऐसे के नहीं कोई क्रिप्टन लगा दिया और अपना सूपर हीरो वेबस हो गया है सब कुछ बहुत अच्छे से और प्रांग तरीके से ये फिल्में दिखाया गया है जो देखने में बहुत इंटरेश्टिंग भी लगता है और मजा भी आता है इस फिल्म में आपे विल स्मिथ, चार्लिस थेरोन और जेसन वैटमें लीड रोल में देखने को मिल जाएंगे सभी कलाकारों है अपना कान बहुत अच्छे से किया है खास करते विल स्मिथ फिल्म में बहुत ही अच्छे लग रहे है फिल्म का एक्शन और म्यूजिक भी बहुत ही अच्छा है दोस्तों इस फिल्म का क्लाइमेक्स बहुत ही अच्छे से सोचा, लिखा और फिल्मा आ जाए ऐसा क्लाइमेक्स आपको किसी दूसरे सूपर हिरो की मुवी में देखने को नहीं मिलेगा तो फिल्म का क्लाइमेक्स आपको रोमाचित कर जाएगा और एक क्या होगा अब क्या होगा और जो होता है न वो देखके तो आप खुश हो जाओगे तो फिल्म का क्लाइमेक्स बहुत है फिल्म का क्लाइमेक्स देखने के बाद आप में भी एक फिलिंग आएगी कि हर आदमी में एक हीरो होता है चाहिस उपर हीरो ना सही लेकिन हीरो तो होता है तो दोस्तों मैं रिकमान करूँगा कि आप एक बार ये फिल्म ज़रूर देखे जब वक मिले विकेंड में या अगले विकेंड में जब भी लेकिन एक बार ये मुवी जरूर देखिए तो इस वीडियो में रखते हैं इतना ही मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई स्टोरी के साथ तब तक बबाई एन जैहीं